Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, अभी इस समय एक सवाल हमारे सभी के मन में ये उठ रहा है कि आखिर counseling कब Start होगी। तो इसका सही और सटीक जवाब यह है कि counselling six of January 22 की हियरिंग के बाद ही Start होगी, क्योंकि इस हियरिंग डेट के लिए 11 डेज का समय शेष बचा है और इस 11 डेज में पहले कुछ भी होने की पॉसिबिलिटी नहीं लग रही है, क्योंकि Resident Doctors की स्ट्राइक का आज नौवां दिन है। गत नौ दिन में जब कुछ नहीं हुआ तो आने वाले 11 डेज में क्या होगा। तो ये पूरी पॉसिबिलिटी है कि सिक्स्थ ऑफ जनवरी 22 के बाद ही ये counseling Start होगी, क्योंकि second जनवरी तक सुप्रीम कोर्ट की छुट्टियां हैं। हाँ, Resident Doctors की स्ट्राइक से government को ये सबक जरूर मिल गया है कि इस मैटर को सिक्स्थ ऑफ जनवरी 22 को ही क्लियर करना है, इसको आगे एक्सटेंड नहीं कर सकते। अदरवाइज ये अगर स्ट्राइक नहीं होती तो इसके बाद भी ये आगे एक्सटेंड हो सकता था, ये मैटर आगे के लिए टल सकता था, लेकिन अभी सिक्स्थ ऑफ जनवरी 22 को ही ये क्लियर हो जाएगा। एक कहावत है, जब खेत ही बाढ़ को खाए तो खेत को कौन बचाए। मतलब government ही counseling Start नहीं करवाना चाह रही तो फिर स्टूडेंट की कौन सुनेगा। तो बच्चों, एमसीसी की counseling के लिए आपको अभी सिक्स्थ ऑफ जनवरी 22 के सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन का वेट करना होगा। स्टेट counseling की बात करें तो अभी केरला स्टेट ने भी क्लियर कर दिया है कि उनकी counselling schedule all india quota की counseling के बाद ही जारी किया जाएगा। कुछ स्टेट ने registration कंप्लीट करवा लिए हैं, कुछ स्टेट के registration प्रोग्रेस में हैं और कुछ स्टेट के registration Start नहीं हुए हैं। लेकिन counseling all india quota के first round के बाद ही, अ, स्टेट का first round का अलॉटमेंट होगा। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी, स्टूडेंट काफ़ी सारे कमेंट्स करके पूछ रहे थे तो मैंने सोचा ये एक वीडियो बनाकर आपके साथ में शेयर किया जाए। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।